Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is dewashishawasthi. Uh, जैसे आपको पता हम टू मिनट सीरीज कर रहे थे जहां पर मैंने एक इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट किया था, that is governor generals को डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हम viceroy भी डिस्कस कर रहे थे। तो लास्ट लेक्चर में मैंने लॉर्ड Wellesley तक डिस्कस कर दिया था, हम उसके आगे कंटिन्यू करेंगे। तो नेक्स्ट जो हमारे हैं that is Sir George Barlow. Remember time period आपको याद रखना है 1805 से लेकर 1807, कुछ इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक्टिविटी नहीं होती इनके टाइम पर, बट एक म्यूटिनी हुई थी वेलोर में 1806 में, याद रखिएगा। वेलोर मैं बता दूं तमिलनाडु में है, मद्रास में प्लेस है। और ऑफकोर्स जो ब्रिटिश, जो इंडियन सिपाहीज थे, मतलब जो सैनिक थे, उन्होंने ब्रिटिश के अगेंस्ट, ईस्ट इंडिया कंपनी के अगेंस्ट याद रखिएगा रिवोल्ट कर दिया था, उसी को हम कहते हैं mutiny of Vellore, that is at 1806। Okay, next है Lord Minto one. Remember time period 1807 से लेकर 1813। इनके टाइम पर क्या इंपॉर्टेंट एक्टिविटी, सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटी तो चार्टर एक्ट जो 1813 था, वो याद रखना आपको मिंटो वन के टाइम पर पास हुआ है, ये आपको याद रखना है। ये Governorgeneral ऑफ बंगाल है। Next of course after Barlow, remember. और इनके टाइम पर एक बहुत फेमस ट्रीटी साइन होती है अमृतसर की, याद रखिए ट्रीटी ऑफ अमृतसर 1809 में। और ये ट्रीटी साइन करें उस टाइम पर, याद रखिएगा रूल कर रहे थे, अगर हम अमृतसर की साइड की बात करें that is by Ranjit Singh, तो याद रखिएगा ईस्ट इंडिया कंपनी और रंजीत सिंह के बीच में ट्रीटी साइन हुई थी। आपको बस मैं ये बता रहा हूं कौन से viceroy Governorgeneral के बीच में क्या इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए। इवेंट्स को हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, हम जस्ट डिस्कस कर रहे हैं कौन सी चीजें हुई हैं, याद रखिएगा। थर्ड अगर हम बात करें important Governor General of Bengal जो आते हैं that is Lord Hastings. Time period है 1813 से लेके 1823, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट एक इंपॉर्टेंट वॉर हुआ एंग्लो नेपाल वॉर, नेपाल वॉर, याद रखिएगा। इसको आप गोरखा वॉर भी कहते हैं, याद रखना आपको। टाइम पीरियड देख लीजिए 1814 से लेके 1816 के बीच में वॉर होता है। इंपॉर्टेंट ये ट्रीटी जो है वो पूछी जाती है बहुत बार कि ये ट्रीटी किससे रिलेटेड है, तो याद रखिए एंग्लो नेपाल या गोरखा वॉर से, that is treaty of Sugauli, याद रखिएगा 1816 में ट्रीटी साइन हुई थी। ओके, तो ऑफकोर्स एंग्लो नेपाल वॉर है तो ऑफकोर्स जो वहां के गोरखास थे, याद रखिएगा, जो रूल कर रहे थे, उनका वॉर हो रहा है ब्रिटिशर्स के साथ, रिमेंबर, ठीक है। और जनरली याद रखिएगा ब्रिटिशर्स ही वॉर जीतते थे। ओके, नेक्स्ट अगर बात करूं थर्ड मराठा वॉर 1817 से 1819 के बीच में होता है at the time of Lord Hastings. Okay, आपका तो मैं लैंड रेवेन्यू पॉलिसी एक बताई थी, जमींदारी system at the time of Lord Cornwallis. ऐसे ही एक लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट है, याद रखिएगा सिस्टम, इसको हम कहते हैं Ryotwari system, remember. So Ryotwari system was established at the time of Lord Hastings, remember. Madras में रोतवारी सिस्टम, मद्रास बॉम्बे में ये रोतवारी सिस्टम एस्टैब्लिश हुआ था with the help of Thomas Munro, remember. तो थॉमस मुनरो की हेल्प से एस्टैब्लिश किया था at the time of Lord Hastings. तो ये एक्टिविटी Lord Hastings के टाइम पर इंपॉर्टेंट थी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो लॉर्ड एमहर्स्ट, ये भी एक इंपॉर्टेंट है। टाइम पीरियड देखिए 1823 से 1828, इंपॉर्टेंट है कि पहला first Anglo Burmese war, remember. Of course जो बर्मीज एम्पायर होगा versus East India Company war होगा, रिमेंबर। फर्स्ट बर्मीज वॉर 1824 से 1826। इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है इसकी ट्रीटी अगेन, तो याद रखिए ट्रीटी ऑफ यानदुबू, याद रखिए ट्रीटी ऑफ यानदुबू इंपॉर्टेंट है, 1826 में ट्रीटी साइन होती है। तो पूछा जाता है कि ये ट्रीटी किससे रिलेटेड है, तो याद रखिए बर्मीज वॉर से रिलेटेड है। ओके, इन्हीं की इसी टाइम पे याद रखिए इसी Governorgeneral ऑफ बंगाल के बीच में एक इंपॉर्टेंट म्यूटिनी भी हुई है, म्यूटिनी ऑफ बैरकपुर, रिमेंबर 1824 में। और ये म्यूटिनी भी बिल्कुल वेलोर की तरह है, जहां पर इंडियन सिपाहीज जो है याद रखिएगा ब्रिटिश ऑफिसर्स के अगेंस्ट फाइट होगी, रिमेंबर, है ना। और ये बैरकपुर में हुई थी जो कि वेस्ट बंगाल में एट प्रेजेंट। तो याद रखिएगा mutiny of Barrackpore at the time of Lord Amherst के बीच में। ओके, अगला जो इंपॉर्टेंट GOVERNORGENERAL OF BENGAL थे, याद रखिए उनके टाइम पे एक इंपॉर्टेंट, अ, एक्ट पास होता है, इसे कहते हैं चार्टर एक्ट 1833, और अब GOVERNORGENERAL OF BENGAL को कहा जाएगा GOVERNORGENERAL OF INDIA। तो याद रखिए कि जो अगले हैं Lord William Bentinck, time period है 1828 से लेकर 1835, रिमेंबर अब इनको कहा जा रहा है फर्स्ट GOVERNORGENERAL OF INDIA। तो ये आपको याद रखना है। अब GOVERNORGENERAL OF BENGAL नहीं कहेंगे हम, GOVERNORGENERAL OF INDIA कहेंगे। और फर्स्ट कौन थे? Lord William Bentinck, याद रखिएगा। इन्होंने सती सिस्टम जो था 1829 में, रिमेंबर उसको एबॉलिश किया था with the help of Raja Ram Mohan Roy, आपको याद रखना है। और उस टाइम पे ठगी सिस्टम भी चलता था। ठगी ये क्या था मैं बता दूं, ठगी सिस्टम एक डेकॉइट्स जो लुटेरे होते हैं, याद रखिएगा, उनका बहुत ज्यादा पर, बहुत, बहुत ज्यादा परेशान करते थे, रिमेंबर। इन्होंने इसलिए देखा है तो एक, अ, ठगी डिपार्टमेंट भी बनाया जिसको लीड करने के लिए उन्होंने एक पर्सन को भी अपॉइंट किया था, Henry Sleeman, remember. So Henry Sleeman को अपॉइंट किया था, एक मेजर रोल प्ले किया उन्होंने, किस तरह उन्होंने ये जो ठगी सिस्टम था, डेकॉइट्स का सिस्टम था, इसको सप्रेस किया, ओके। तो ये William Bentinck के टाइम पर ही हुआ, याद रखिएगा। फीमेल इन्फेंटिसाइड को भी प्रोहिबिट किया, इवन प्रोहिबिट करने के साथ इसको एक ऑफेंस भी बनाया उन्होंने। तो this is a good, uh, reform by Lord William Bentinck, okay. Next देखा है तो उन्होंने मैसूर का कंट्रोल ले लिया था, रिमेंबर। रीजन ये दिया कि मिस गवर्नेंस है, on the ground of misgovernance in 1831 उन्होंने मैसूर का जो याद रखिए रूल था वो अपने हाथ में ले लिया था, okay. So that was also done at the time of Lord William Bentinck, okay. This is very important. GOVERNORGENERAL की जो काउंसिल हुआ करती थी उसमें फर्स्ट टाइम कोई लॉ मेंबर अपॉइंट हुआ था और वो लॉ मेंबर थे लॉर्ड मैकुले, रिमेंबर। तो लॉर्ड मैकुले को उन्होंने याद रखिए कमिटी स्टैब्लिश की थी, इसको लॉर्ड मैकुले इसको हेड कर रहे थे। वो कमिटी थी regarding recommendation of education, remember, ठीक है। और इसमें यहां पर उन्होंने उसकी रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट भी किया। जो रिकमेंडेशन, क्या उन्होंने रिकमेंडेशन दी मैकुले ने कि इंग्लिश को ऑफिशियल और लिटरेचर लैंग्वेज बना देना चाहिए इंडिया का, रिमेंबर। तो उन्होंने ये एक्सेप्ट भी किया और इंग्लिश एजुकेशन एक्ट 1835 भी पास किया, रिमेंबर, ठीक है। और ये भी याद रखना है अपन को कि लोकल, जो इंग्लिश को इतना प्रमोशन मिल रहा था क्योंकि, अ, मैकुले कमेटी ने भी इसको रिकमेंड किया था, तो लोकल लैंग्वेज जो थी, बोला गया कोर्ट में लोकल लैंग्वेज जो रहेगी लोअर कोर्ट में यूज की जाएगी, बट हायर कोर्ट में पहले पर्शियन यूज होती थी, उसको रिप्लेस करके इंग्लिश को इंट्रोड्यूस कर दिया गया। तो ये भी William Bentinck के टाइम पर हुआ था। उन्होंने कैलकाटा मेडिकल कॉलेज, ये बहुत बार पूछा जाता है कि कैलकाटा मेडिकल कॉलेज जो 1835 में स्टैब्लिश हुआ था वो William Bentinck के टाइम पर हुआ था, रिमेंबर। और लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट मैंने अभी आपको एक बता दिया, दैट इज, अ, पहला बताया मैंने आपको जमींदारी, दूसरा भी रोतवारी, और तीसरा लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट था दैट इज महलवारी सिस्टम, ये आया था Lord William Bentinck के टाइम पर, रिमेंबर। और जेम्स थॉम्सन जो थे, इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है, अ, महलवारी सिस्टम को, अ, एस्टैब्लिश करने के लिए। एक लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट है, ये मैंने पढ़ाया हुआ है, रिमेंबर, जो पंजाब दिल्ली सेंट्रल प्रोविंसेस में इस सिस्टम को अडॉप्ट किया गया था। तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने जो, अ, इंपॉर्टेंट, अ, GOVERNORGENERAL थे वो मैंने बताया। अभी ये सीरीज आगे भी कंटिन्यू रहेगी, 2 मिनट की सीरीज है तो इसको जल्दी से मैंने कंप्लीट कर दिया। इंपॉर्टेंट, अगर आप मेरे नोट्स चाहते हैं, Handwritten नोट्स चाहते हैं, इसके नोट्स आप अपने घर तक कुरियर करवाना चाहते हैं, तो एक बार आप जाकर मेरे लिंक को देखिए, वहां पर मैंने वीडियो डाल रखा है, नोट्स किस तरह का Sample दे रखा है, नोट्स आपको मिल जाएंगे, आप घर बैठे बैठे पढ़ सकते हो, एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, रिमेंबर। आप चाहे तो मेरे वीडियो लेक्चर कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, एप्लीकेशन डाउनलोड करो, लिंक एप्लीकेशन का दिया हुआ है, रिमेंबर।
यहां पर मैंने टॉपिक अभी कौन सा किया, that is Minto, Lord Hastings और Lord William Bentinck, ये इंपॉर्टेंट था। ओके, आगे इस चीज को कंटिन्यू करूं कि नहीं करूं, वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें अपने व्यूज। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर कर दें और शेयर करते रहें, ज्यादा से ज्यादा व्यूज होंगे, मैं ज्यादा से ज्यादा इस लेक्चर्स को लाता रहूंगा। और अगला टॉपिक आप क्या चाहते हैं, टू मिनट सीरीज में हम कौन सा टॉपिक लेके आए, कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर दें और प्लीज वीडियो को आप जितना हो सके उतना शेयर करें। Thank you.